आटा गूने की रेसिपी आपको बनाना सिखा रहे हैं आटा गूने की रेसिपी जिसके बाद आप रोटियां बना सकते हैं पराथे बना सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए होगा आदा किलो होल वीट आटा हमने यहां पे लिया है आप देख सकते हैं और या अपकी अपनी चॉइस है आप कितना चाहें एड कर लें हमने यहां पे 50 ml ओल लिया है नमक 1 टी स्पून और पानी हजबे जुरूरत तो नादिन सबसे पहले आपने नमक डालेना है और इसके बाद इसको अची तरह से हाथों से मिक्स कर लें प्रीज अपने हैंड्स वाश कर लें मैंने पहले से ही वाश कर लिया थैं जब यह मिक्स हो जाए तो आपने बीच में एक घडा सा बना लेना है और उसके बाद थोड़ा सा गॉल डालें और साथ में ही पानी और उसके बाद आपने इसको पहले क्लॉक्वाइस को माना है और फिर एंटी क्लॉक्वाइस और साथ साथ आपने इसमें पानी डालते रहना है ताकि आपको पता चल जाए कि इसकी कंसिस्टेंसी किती है और फिर क्लॉक्वाइस और फिर एंटी क्लॉक्वाइस आप देख सेते हैं के बॉल कितना अच्छा इसका बन गया है और इस पॉइंट पे आप हलका सा ओयल अपने हाथों में लेकर इस पे रफ करेंगे और उसके बाद इसको फिर थोड़ा सा पूंदेंगे इसे रोटी आपकी यह आप राथा बहुत सॉट बने गए अब देख सकते हैं दो रेडी हो गया है और अब इसको आप हेंडी रैप से कवर कर दे और 15 मिनिट्स या 20 मिनिट्स के लिए रख दे हैं और नाज़िया आप देख सेते हैं कि इसको हम ने हैंडी रैप से कवर कर दिया है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लेगी है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें ओके जी आलाफिस